समसम वादा तासुतोष भाटिया ने खास बाचीत की आम आदम पाटी के सेयोज़क अरविंद केजरिवाल से और केजरिवाल ने मीडिया सरकार के स्टिंग आपरेशन पर सवाल उठाए इस वड़ कमारे साथ अरविंद केजरिवाल मौझूद है अरविंद जी अनुरिंजन जहा के इस स्टिंग आपरेशन के बाद अब आपकी आदामे वीती नीती क्या होने जा रही है इसके स्टिंग आपरेशन से क्या फरक बढ़ता है आप तो ऐसे कह रहे हो जैसे हमारी नीतियां कुछ बदल गई है सेम नीतियां चल रही है वो तो करेंगे लिए इस बर क्या स्टिंग आप लेंगे इस तो आज उन्होंने प्रेस कॉंसरेंस करके बता दिया शायद की करेंगे, और एसी में भी शायद शिकायद करने गए हैं प्रशान भूशन वगएरा इस defic ajust से पूछन पड़ेगा डिटेल्स एज पूरा दिन रोड़ शो में था। मैं पूरा Warriors में देख रहा थो तो वह सारा प्रशान योगेंदरियादब और23 संजय अब आप खुल मिलाकर यह मान लिया है कि सारे इस्टिंग आपरेशन पूरी कम्प्लीटली फर्जी था फॉम जजिते हैं सारी की सारी टेप जो है वो काट पीट के बनाई गई है हमने का भी रॉट टेप दे तो उसको क्यों डर लग रहा है रॉट टेप देने में अगर वो स क्या था आगे पीछे वाला देखो आपको सारा समझा जाएगा तो वो बेसिकली बदनाम करने के लिए बनाई गई है वही हमने रॉबर्ट वाडरा को चैलेंज किया है नितन गड़करी को चैलेंज किया सलमान खुरशीद को चैलेंज किया मुकेश अंभानी को चैलेंज कि अब सवाल ये उटता है कि 48 गंटे में क्या इलेक्शन कमिशन किस तरह जार क्यों कि फॉरेंसिक जाच होती है लंबी चोड़ी चीजें होती है तो मिरको तो पता नहीं मैं अब प्रिशान से बात करूँगा मैंने बताया मैं सारा दिन रोडशों में था फिर मैं सबह में आ गया एक दूसरा मामला था अर्वन जी जब हो मिनिस्ट्री ने आपको जो 30 सवाल भेज़े थे उसका क्या रेस्पॉंड आपने किया है वो प्रिशान्त कर रहे थे भेज दी होंगे उन्होंने उस दिन कहा रहे थे मैं भेज रहा हूँ इसके उपर प्रिशान्त बूशन से पूछे हैं हमारी लीगल टीम से मेरे को ज़्यादा है मैं तो सारा दिन जंता में रहता हूँ जी यह जो इस्टिंग ऑपरिशन है इसके पीछे किन लोगों की राजनितिक साजी शाफ पाते हैं यह सारे जितने प्रष्टा चारी है इस देश के सारे कठे हो गए धरम युद्धै जी इस बार यह प्राप पुन्ने के खिलाफ यह सारे पापी कठे हो गए हैं और यह हम लोगों के उपर हमला करेंगे पर इसमें गवराने की बात नहीं है जितने हमले कर रहे हैं उतनी भीड़ी और जाधा बढ़ती जा रही है जितने हमले कर रहे हैं उतनी भीड़ आज एक सभा में भी जंता से पूछ ले थे जाजी को आपकी कुछ गैदरिंग्स में देखा था, उनको कुमार उश्वास के घर पर भी देखा था, आखिर ऐसा हुआ क्या, कि सम्मन्दों में ऐसा कोई दुराओ हुआ या उसके पीछे की कहानी क्या? मैंने तो उसके शकल भी नहीं देखी जी आज तक, कुमार का दोस्त था, कुमार से आज सुम्मे में बात करना था, कुमार ने कहा मेरे घर आया, उसकी बीवी भी आई, उसका बच्चा भी आया, मेरे पाउंच हुके गए, वो बोला ताउजी के पाउंच हुओ, और फिर उसन कुमार ने कहा कैश लेना तो इंकम टैक्स होटा सा पढ़ ले है, यह जितने चैनल वाले करा रहे हैं न, कैश, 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 इंडियन एकोनमी, सारे कानून एलाओ करते हैं, कि आप कैश रसीव कर सकते हो, बशर्ते आप उस पे इंकम टैक्स दो, अगर आ और शाजिया इल्मी की बात करें तो पूरी टेक्नलोजी अवेलेबल है तो मेरे को यह नहीं पता लेकिन जो कुछ पी ए ने बोला है बिल्कुल गलत बोला मेरा अंतिम सवाल रौ फूटेज ना मिलने की दशा में जो कि अब दय ही है कि आपको नहीं मिला तो उस दशा में आप किसी भी सूरत में कोई एक्षन की बात अब नहीं है कैसे करेंगे बताओ जी जब सारा का सारा ही फ्रॉड तो क्या एक्षन होना चीए उस पे उस पे एक्षन तो अनुरंजन जहापे होना चीए जेल भेजना चीए इसको ऐसा गलत काम करता है एक देश भक्ती के लिए लोग उठे थे उनको बदिनाम कर रहा ही है उसके खिलाफ एक्षन होना चीए गद्दारी कर रहा है देश के साथ बहुत बहुत शुक्रिया तो साथ तो पर देखा जा सकता है कि सेविनल के इजिवाल अपने सभी उमिलबारों को यहां पर क्लीन सिट दे रहे हैं इस समय दिली से कैमरामेन एसके दिवधी के साथ आशित मुश्बाटी आओ